नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृश्चिक राशि वालों, साल 2021 सफलता के नए इतिहास रचने वाला है, क्योंकि एक तो आपके शरीर के अंदर एनर्जी लेवल अद्भुत रहेगा और चंद्रमा जो इस वर्ष यानी कि 2021 में साल के शुरुआत में ही आपके भाग्य स्थान में है, इसका मतलब है कि पूरे साल आपका भाग्य आपका साथ देगा। चाहे तो यहाँ पर शत्रु विरोधी कितना भी चाह लें, पर आपका कोई खास कुछ बाल भी बांका नहीं कर पाएँगे। दूसरी तरफ इस वर्ष थोड़े खर्चे होंगे, लेकिन चलिए हम आपको विस्तार से बता ही देते हैं। सबसे पहली बात तो ये जो जनवरी का महीना है, यहाँ से लेकर दिसंबर के महीने तक के लिए जो शनिदेव हैं वो आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लाएँगे। देखिए, शनिदेव चूंकि मकर राशि में है, अपने ही घर में है और उनके साथ देवगुरु बृहस्पति भी आपके तीसरे स्थान पर विराजमान हैं। तीसरा स्थान पर शनिदेव और देवगुरु दोनों के रहने से आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। तो क्या-क्या होगा आपके लिए नया और क्या कुछ होगा बड़ा बदलाव जो आपके लाइफ को बदल देगा। अगर हम वैदिक ज्योतिष की माने तो नौ ग्रहों में जो न्यायाधीश हैं वो हैं शनिदेव। अब यहाँ पर उनको पद पदवी सुशोभित किया गया है न्यायाधीश के पद पे और दुखों के नाशक हैं। यहाँ तक कि ज्योतिष कहता है वो पापी ग्रह हैं। वैसे तो शनिदेव ऐसे ग्रह हैं, अगर देने पे आ जाए तो व्यक्ति को राजा बना ही देते हैं। और 2021 में पूरे साल मकर राशि यानी अपने ही घर में रहेंगे। और वैसे तो आप पर साढ़े साती भी नहीं है, न ढैया है, यानी आप इन बंधनों से आज़ाद हैं। अब यहाँ पर देखिए होगा क्या, जनवरी 2021 में यहाँ पर देखिए जो शनिदेव है ना, श्रवण नक्षत्र में गोचर करेंगे। अब यहाँ से 2021 पूरे 142 दिनों तक वक्री रहेंगे। 11 मई 2021 की सुबह वक्री होंगे और 29 सितंबर की सुबह फिर से मार्गी हो जाएँगे। और आप वृश्चिक वालों, आपके जीवन पर पूरे साल की अगर हम बात करें तो देखिए आपके तीसरे भाव में है, साथ में देवगुरु बृहस्पति हैं। तो इस वर्ष आपको आपका जो धन आने का, सफलता प्राप्त करने का एक जो आपका रो चल रहा है, जो आप आगे बढ़ रहे जिस गति से, वो होता ही रहेगा। और यहाँ तक कि जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे वहीं पर सफलता मिलेगा। भाग्य का साथ आपके साथ है।
पुराने तमाम अटके हुए काम भी पूरे होंगे, थोड़े खर्चों में कमी आएगी और इस समय थोड़ा सा भाई बहनों से आ, किसी बात को लेकर पारिवारिक संबंधों में कहीं कोई प्रॉपर्टी को लेकर या किसी तरह की कोई भाई बहनों की तरफ से तनाव ना हो जाए, इसका ध्यान रखेंगे। खासकर अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिएगा। वैसे तो पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं तो इस समय थोड़ा ध्यान रखें और अगर नहीं कर रहे हैं तो करने से बचिए। अगर आप व्यवसायी हैं, व्यवसाय से संबंधित यात्राएं कर रहे हैं तो आपके लिए लाभ होने के योग बनेंगे। तो अब हम जानते हैं विस्तार से कि क्या कुछ आप प्राप्त करेंगे। 2021 में वृश्चिक वालों के बहुत सारे आपके जीवन में बदलाव होंगे। ये बदलाव सकारात्मक भी हैं और नकारात्मक भी हैं। शुरुआत करते हैं आपके करियर से। तो 2021 में करियर में थोड़ी बहुत परेशानियां दिखती हैं, क्योंकि आपके तीसरे घर में हैं, अधिक मेहनत करवाएंगे। थोड़ा सा आलस्य भी है आपके स्वभाव में और ये आलस्य को आपको त्यागना होगा, नहीं तो आप कहीं ना कहीं पिछड़ जाएंगे। ग्रहों की चाल कहती है आपको इस समय आलस्य करने से आपके चुनौतियां बढ़ेंगी। हालांकि जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने में, साथ ही अप्रैल, जून, जुलाई, ये थोड़ा सा मुश्किल डालेगा आपके लाइफ में, मुश्किलों का संचार करेगा। लेकिन अगर आप इन समय को बेहतर तरीके से व्यतीत कर लेते हैं तो फिर आने वाला वक्त आपके लिए अच्छा है। खासकर अगर आप जॉब करते हैं तो संभल के रहिएगा। जुलाई के बाद स्थितियां पूरी तरह से आपके पक्ष में रहेंगी। खासकर अगर आप जॉब करते हैं, ट्रांसफ़र की सोच रहे हैं तो वो खुशियां भी आपको आसानी से मिल जाएगी और साल के अंत में विदेश जाने के मौके भी मिलेंगे, धन बचा पाएंगे, अर्जित कर पाएंगे। तो शुरुआत अच्छी है, लेकिन जनवरी के महीने के मध्य से लेकर यहाँ पर थोड़ा सा आपको संभल के आगे बढ़ना है और आलस्य नहीं करना है। बात करते हैं धन की। देखिए, शनिदेव की कृपा से शुरुआत में थोड़े खर्चे ज़्यादा हैं, क्योंकि इसमें प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर विवाद है और हो सकता है उसमें थोड़े खर्चे हो जाएं, थोड़ा संभल के रहिएगा। दूसरी तरफ यहाँ थोड़ी मुश्किलें भी होंगी, क्योंकि आर्थिक स्थिति को हालांकि ग्रहों का बल मिलेगा तो आर्थिक स्थिति बेहतर होगी और अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये जो समय है थोड़ा सा आपको धन के मामलों में ज़्यादा खर्चे दिखते हैं, खासकर शुभ मंगल कार्य होते नजर आएँगे और उसी पर खर्च होंगे। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए शिक्षा के क्षेत्र में आपको थोड़ी और मेहनत करनी है। वैसे तो पढ़ाई लिखाई के लिए ठीक है, सफलता पाने के योग बनेंगे और आपके सीनियर का, आपके गुरु का साथ मिलेगा, मदद मिलेगा, लेकिन इस समय आपको जो पंचम भाव के स्वामी हैं देवगुरु बृहस्पति, उनकी कृपा से आप विद्यार्थियों के लिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ये चार महीने बहुत अच्छे हैं, क्योंकि इस समय आप अच्छे जगह एडमिशन कर सकते, ले सकते हैं, अच्छे रिजल्ट आएँगे, एग्जाम वगैरह दे रहे हैं तो तो यहाँ पर ये चीज़ें बेहतर हैं। पारिवारिक जीवन की बात करें तो ग्रहों की दृष्टि आपके पारिवारिक जीवन को सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगी। खासकर माता-पिता का स्वास्थ्य थोड़ा तनाव दे रहा है, ऐसे में जनवरी, फरवरी ये दो महीने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। वैसे भी सूर्यदेव एक तो मकर राशि में और उसके बाद कुंभ राशि में रहेंगे, अब अपने पुत्र के घर में रहेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिए। भाई बहनों का साथ मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अपनों के साथ यात्रा भी दिखता है। दूसरी तरफ थोड़ा सा मानसिक तनाव है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर के महीने में, तो आपको पॉजिटिव व्यवहार रखना होगा। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए, ये भी जानेंगे। उसके पहले जानते हैं वैवाहिक जीवन। देखिए, इस समय 22 फरवरी से 14 अप्रैल तक वैवाहिक जीवन में थोड़ा तनाव रहेगा। जीवन साथी से किसी बात को लेकर विवाद हो सकते हैं, कहा सुनी हो सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखेंगे और 2021 में मई का महीना थोड़ा ज़्यादा आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि सप्तम भाव में अब राहु हैं, लग्न में केतु हैं। अब यहाँ पर थोड़ा वैवाहिक जीवन पर निगेटिव प्रभाव तो है। तो जनवरी से लेकर अक्टूबर तक का समय ठीक है, लेकिन बीच-बीच में थोड़ा ख्याल रखना है और संतान को उन्नति होगी। अगस्त के महीने में वैवाहिक जीवन आपका ज़्यादा अच्छा रहेगा और हो सकता है गिले शिकवे इसमें समाप्त हो जाए। लव रिलेशनशिप की बात करें, थोड़ी परेशानी है क्योंकि शनिदेव की दृष्टि पांचवें भाव पर है। अब अगर आप सिंगल हैं तो थोड़ा इंतजार करना होगा। थोड़ा सा यहाँ पर प्रेम जीवन में भी है तो विश्वास कमजोर होता नजर आएगा, गलतफहमी के शिकार हो सकते हैं, तो इन चीज़ों को ध्यान दें। संभावना है किसी कारण बस आप पढ़ाई के लिए, जॉब के लिए एक दूसरे से थोड़ी देर के लिए दूर रहें। अब चूँकि मार्च के महीने में शुक्रदेव आपके पंचम भाव में आएँगे, तब लव रिलेशनशिप में एक बार फिर से खुशियां आएँगी, रिश्ते मजबूत होंगे। हो सकता है आप एक दूसरे से विवाह करने की सोचें, तो ये चीज़ें सुकून देगी। लेकिन हम स्वास्थ्य की बात करें तो मिला जुला हुआ है, क्योंकि यहाँ पर केतु आपके लग्न में है, तो क्या होगा? बीच बीच में थोड़ा शारीरिक कष्ट है। रोज भगवान सूर्य को जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें और माथे पर हल्दी का तिलक लगाएँ तो केतु के दोष से मुक्ति मिलेगी। दूसरी बात, जो लोग जॉब करते हैं, मानसिक तनाव दूर होकर काम कीजिए, बेहतर फल मिलेंगे। और बिजनेसमैन के लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा है, लेकिन जल्दबाजी में कोई भी निर्णय मत लीजिएगा। अपना वाहन, प्रॉपर्टी सब देंगे शनिदेव, संतान प्राप्ति के भी योग बनेंगे, धन तो आएगा ही। बस रोज शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः कम से कम सत्ताईस बार जप करें तो बेहतर है। हर हर महादेव।